जैस रिशाम मित्रों, मैं हूँ आपका जोतिश मित्रपंडित हार्ष, एक बार फिर से आपका हमारे यूटूब चैनल एश्टोपंडित हरस सर्मा में स्वाकत है बड़े ही सरल तरीके से जोतिश को जानेंगे और समझेंगे मित्रों, आज का हमारा चर्चा का विशेरेने वाला है स्रावनमास जानेंगे इस सावन कब कब पढ़ेंगे सावन के सोमबार तो चुड़े रहे हैं हमारे इस यूटूब वीडियो के साथ में आंत तक जानते हैं कब से शुरू हो रहा है सावन का महिना और कब कब पढ़ेंगे सावन के सोमबार मित्रों, सावन महिना शुरू होने का इंत जार सभी सिव भक्तों को बेश अबरे से रहता है सावन महिना शुरू होने के कुछ ही दिन बाकी है और इस बार सावन सोंबार को लेकर विशेश योग भी बन रहा है मित्रों हिंदू कलेंडर का पांच वा महिना स्रावन मास होता है जिसे सावन महिना कहा जाता है आसाड महिने के बाद सावन महिना आता है सावन का महिना बगवान शिव को समर्पित होता है सावन महिने का सोंबार विशेश होता है पितरों सावन सोंबार के दिन भोलिनात को जल चड़ाने से पूजा करने से वरत रखने से वे जल्दी प्रसंद होती है सावन सोंबार वरत के अलावा सावन महिने में मंगला गोरी वरत भी रखे जाते हैं इसके अलावा सावन सिवरातरी भी इस महिने के सबसे महत्पुन जिनों में से एक होता है आए जानते हैं कि सावन महिना कब से सुरू हो रहा है और इसकी महत्पुन की तियां कौन कौन सी है पित्रों सावन महिना 2024 इस साल सावन महिना 22 जुलाई 2024 से शुरू हो रहा है और 19 अगस 2024 तक रहेगा यानिके समापत होगा इस बार सावन महिने पर कमाल का संयोग बन रहा है, सावन महिने की सुरुवात भी सोंबार से हो रही है और सावन महिने का आखरी दिन भी सोंबार को ही पढ़ रहा है इसके चलते इस बार सावन महिने में पान सोंबार पढ़ेंगे तीसरा सावन का सोंबार बरत रहेगा पांच अगस्त दोहजार चोविस सावन का चोता सोंबार बरत रहेगा बारा अगस्त दोहजार चोविस और सावन का पांच वां और अंतिम सोंबार बरत रहेगा उननीश अगस्त दोहजार चोविसको मित्रों सावन में मंगला गोरी व्रत, सावन का पहला मंगला गोरी व्रत 23 जुलाई 2024 को रहेगा और सावन का दूसरा मंगला गोरी व्रत 30 जुलाई 2024 को रहेगा सावन का तीसरा मंगला गोरी व्रत 6 अगस 2024 को रहेगा हालांकि szivratriy की पूजा रात को निशिताकाल में ही की जाती है इसलिए सावन उव्रात्री दो अगस्त को मनाई जाए। इनैके सावन लृत्य के सोभारों की विशेश जांकारी और इसितरय की और अन्य जानकारी जानने के लिए जुड़़े रही हमारे इस चैनल पर जोतिस को बड़े ही सरल बासा में बताया और समझाया जाता है आज के लिए बस इतना है मित्रों जैसरी शाम जै बोलिनाद